आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपको भी दिक्कत आ रही है कि आपके फ़ोन में Vivo का जो फ़ोन है उसमें आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हो पर आपका जो साउंड है वो रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, तो इसको हम ठीक कैसे करें आइए जानते हैं। देखिए यहाँ पे आप दो तरीके से साउंड रिकॉर्ड कर सकते हो। एक माइक वाला साउंड यानी कि जो आप बोलो वो भी रिकॉर्ड हो जाए। एक है सिस्टम का साउंड, जैसे कि आप कोई गेम खेलते हो तो उसके अंदर से आवाज़ आती है तो भी आप उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हो। तो कैसे करना मैं बताता हूँ। सबसे पहले सेटिंग में जाना है आपको, फ़ोन की सेटिंग में जाइए। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी, इस पे आपको टच करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा सबसे ऊपर एस कैप्चर, इस पे टच करें, आप ऐसे पेज पे पहुँचोगे। अगर आपको ये पेज यहाँ से नहीं मिलता है या दिक्कत आ रही है आपको, तो आप नोटिफिकेशन बार को नीचे करो, यहाँ पे आपको मिलेगा रिकॉर्ड स्क्रीन या स्क्रीन रिकॉर्डर, साइड करके देख लीजिए आपको मिल जाएगा। आप इस पर लॉन्ग प्रेस करिए यानी इसे दबाए रखिए तीन या चार सेकंड तक, आप उसी पेज पे पहुँच जाओगे या ऐसा पेज आपके पास आएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा ये ऑप्शन, इसे चालू करें। यहाँ पे आपको मिलेगा रिकॉर्ड साउंड, यानी ये तीन चार ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे और यही तीन चार ऑप्शन जो मैंने पहले बताया था वो ऑप्शन आपको यहाँ मिलेंगे। आप देख सकते हैं सेम ही है। सबसे पहले आप इस वाले ऑप्शन को अगर चालू करना चाहते हैं तो कर दीजिए, मैं आपको बताता हूँ क्या है ये। मान लीजिए आप स्क्रीन रिकॉर्डर के दौरान कोई टच करते हो कुछ जगह पे तो वो दिखाई दे कि नहीं दिखाई दे, तो यहाँ पे है। बारी आती है रिकॉर्ड साउंड की, हमें ये काम है। रिकॉर्ड साउंड पे टच करें। अगर आप चाहते हो कि माइक्रोफोन का साउंड यहाँ पे आए, यानी कि जो आप बोलो सिर्फ वही रिकॉर्ड होए, तो माइक्रोफोन ऑडियो पे टच करें। अगर आप चाहते हो कि सिर्फ सिस्टम का साउंड सुनाई दे, यानी कि आप जो गेम खेल रहे हो कुछ कर रहे हो उसका साउंड दिखा सुनाई दे यानी रिकॉर्ड होए, तो इस पर टच करें। अगर आप चाहते हो कि दोनों रिकॉर्ड हो सके, जैसे कि आपने देखा होगा कि लोग लाइव स्ट्रीम करते हैं तो गेम की साउंड भी आती है और उनकी साउंड भी आती है, तो इस वाले पे टच करें और नन वाले ऑप्शन पे बंद रहेगा। यहाँ पे आप इसे इस्तेमाल करें अपने तरीके से। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई सवाल है कमेंट करें।